नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम आप बताएंगे कि यह फिल मारसल का कॉमेट इंजन है पांच एचपी का और इसमें इंजन यह पंखा पानी नहीं उठा रहा है इसमें क्रेंक में ही इंपेलर फेन बंधा होता है तो यहां से हम खोल देखते हैं इसे यह से यह देखिए इस का लोगो लगा हुा है पंख्य का अधेक सकते हैं आप अपर यहां पर डीटेल यहीं पर जानकारी से इसमें देजाते हैं जिसमें पंखा इंजन में ही फिटिंग होता है क्रेंक साफ्ट में पंखे को बांधा जाता है तो यहां से इसको खोलेंगे 15 नमबर viaje से और यह यह ग़ेलर से के ही करषन में कनेक्ट होता है यह यहां से यहां से यहां से खोलेंगे इसमें ओल्टा को चूड़ी होती बुल्ट लिएस और नियुक होता है तो पहले तो हम इसका ये फेन कवर खोलेंगे और इसे हम सूद भासा में सेंट्रिफ्यूगल इसको पंप बोलते हैं ये पानी उठाने के बाद छोड़ देता है और इसमें इसका आयल सिल किस साइज का पढ़ता है ये भी हम आपको बताएंगे तो बने रही हमारे साथ राम सागर के साथ और हम आपको इसी तरह की जानकारी देने का प्रयास करते हैं तो इसे हम 15 नंबर की चाभी से इसे पहले खोलेंगे जो कवर लगा हुआ है पहले उसके बाद में हम आपको जानकरी आगे की देते हैं कैसे आपको खोलना है ताकि आप घर पे ही इस पंखे को रिपेर कर सके हैं क्योंकि इस टाइप के पंखे बहुत कम है फिल मारसल में ही जादा इस टाइप के दे रहे हैं कुछ आराम भी है कुछ दिक्कत भी होती है तो मैंने इन बोल्ट सारे खोल लिये है और इसे हम इस कबर को खोलते हैं फिर बाहर आपको जानकरी देते हैं क्या इसमें अंदर किस नंबर की आल सिल लगी होती किस टाइप की लगी होती क्योंकि इसमें आल सिल एक दूसरे मॉड लगेगी तो हम इसे इंपेलर को भी खोलेंगे इंपेलर बोलते हैं कभी कहीं वाटर फेन यह होता है इसमें 21 नमबर की लगेगे फीरल मांबर की इस टाइप के आलसी बहुत कम उपलब्द है हो सकता है आपको अजनसी चांट ले 21 नमबर की चावी से आपका ये बॉल्ट खोल जाएगा तो इसे आराम से इसे बॉल्ट को खोल लीजिए वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हम आपको इसी तरह की जानकारी देते हैं अब हम इसे इंपेलर को थोड़ा दिक्कत होती है निकानले में तो मैंने जो पंखा है जो इसे हमने खोलिया है और हम आपको निकाल के आगे का प्रोसेस बताते हैं तो हमने खोल लिया है, देख सकते हैं आप, यहाँ पे यह पंखा की जो इंपेलर चाभी है, यह भी हम निकाल देंगे, क्योंकि इस चाभी के जरिये ही चलता है नहीं, तो इस सिलिप भी हो सकता है, अब हम आपको इसमें आयल सिल देख सकते हैं, यहाँ पे लगा हुआ है, त उसी तरह से उसको फिटिंग कर दीजिए आपको किसी कारिगर की जरूरत नहीं पड़ेगी यह हमने भी खोला था उसके बाद में मैं सेटिंग नहीं किया है वो अपने आप से ही उन्होंने सेटिंग कर लिया इसे देखके यहाँ पर यह भी पंदरा नंबर चाभी से ही बोल्ट आपके खुलेंगे वीडियो अच्छा लगा रहा हो तो हमारे वीडियो के लाएको चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा और अगर किसी प्रकार की दिक्केते तो हमारे कमेंट बॉक्से जरीए हमसे आप जानकारी ले सकते हैं यह हमारा यहां से खुल गए आप देख सकते हैं यहां पर हमारा करेंक सॉप्ट में ही इंपेलर बंधा हुआ था अब इसमें जो है इसी में सारी कारीगरी का इसमें ही सारे जो पूरिजे लगे होते हैं तो इसी में हम आपको दिखाएंगे क्या क्या आइटम लगा होता है तो देख सकते हैं ये हमारा आइलसील है यह सिंगल आयलसील में आता है और आयलसील थोड़ा महंगा भी आता है देख सकते हैं इसमें दूसरे मॉडल की है एक दूसरे मॉडल में आयलसील आती है उसमें रबड होती है आयलसील का हम नंबर भी साथ में दे रहे हैं अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो ILCY नमबर और इसका रेट भी प्राइस दिया है ये फिल मार्सल की कंपणी का ही आल्सिल है और मार्केट में अधर मार्केट में बहुत कम मिलने के चांसे है तो मैंने आपके लिए इसलिप भी छोड़ दी फोटो, मैंने दे रखी इसमें आपका नमबर और प्राइस यह आपका लगाओ यह पुराना रेट है इसका फैबरी का फैबरी 2019 और इसका आइल सिल जो होती इसमें नमबर नहीं होता है तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा क्रेंग से एक अपनेक्ट यह धुरा है और इस पर यह आइल सिल ऐसे लगा होता है ये धुरे पे जो धुरा होता है इसका क्रेंक उस पे आलसिल नहीं होती है उसके बॉड़ी में जस्ट में टच होती है और इंपेलर के बॉड़ी में टच होती है ये सिंगल पीस ही आलसिल आता है और एक ही आलसिल पड़ता है ये बाहरी कबर इसका लोहेका होता है और अंदर रबड और मोटी स्प्रिंग एक लगी होती है आपको इसी नमबर की आलसिल लेना है और हो सकता है आपको ये फिल्ड मारसल की एजनसी पे ही आपको मिल पाए चार दुकानों को जाके उसके बाद में हमें एजनसी से ही प्राप्त हुई थी जहां से मैंने इंजन खर्दवाया था उससे यह इसमें मोटा स्प्रिंग होता है तो ऐसे आप देख सकते हैं इसका ऐसा प्रेसर देखा जाता है हाला कि यह 50% खराब है पूरा खराब होता तो पानी उठाता ही नहीं पानी उठाने के बाद कुछ समय बाद छोड़ देता था और इसके नीचे एक यह जो बलेक वाला देख रहे हैं यह इसमें बॉड़ी में ही लगा होता है यह रिड़ वाला और यह इस्टील वाला यह दो पीस आपको मिलेंगे और यह रबर वाला यह इसी में ही बॉड़ी में 66 लगा होता है तो हम यह अमने आजिसल नंबर भी आपको दे दिया है आप इसी तरह से आप इसे खोल के सिट कर सकते हैं धन्यवाद